हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Nippon India multi cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितनी स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें Nippon India multi cap fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। Nippon India multi cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि मल्टी कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो अड़तालीस पॉइंट चार पाँच परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में उनतीस पॉइंट दो आठ परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करें तो पाँच साल में सत्ताईस पॉइंट तीन पाँच परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो इनका एनुअल रिटर्न है अठारह पॉइंट छः नौ परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा इन्वेस्ट करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू इन्वेस्टमेंट करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। क्या मिल सकता है ये चीज़ मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। अगर आप इस तरीके का म्यूचुअल फंड रिव्यू देखना पसंद करते हैं तो एक हमारा मेन चैनल है जो कि अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो एक बार ज़रूर आप इस चैनल को विजिट कीजिएगा। इसमें मैंने काफ़ी अच्छी अच्छी mutual fund review video upload करके रखा हूँ। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के रेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है तीन सौ छत्तीस रुपया बासठ पैसा। रेटिंग की बात करें तो इसको किसी प्रकार का रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है अड़तीस हज़ार एक सौ पंद्रह करोड़ का। अब बात करते हैं कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। इससे पहले अगर आपने अभी तक Upstox पे अपना अकाउंट ओपन नहीं किया और करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो फिर आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा करते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता है इकहत्तर हज़ार आठ सौ चौहत्तर रुपया। करीब एक साल में आपको एसआईपी के थ्रू उन्नीस परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता।
तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हज़ार, आपको मिलता है दो लाख चौरासी हज़ार एक सौ, यानी तीन साल में आपको एस I P के थ्रू संतावन परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर बात करें पाँच साल का तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता छः लाख अड़तालीस हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपया, यानी पाँच साल में एस I P के थ्रू आपको एक सौ सोलह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। अब अगर बात करें कि इस म्यूचुअल फंड के अंदर अगर आप एक बार में एक लाख रुपये का लमसम करते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख अड़तालीस हज़ार चार सौ पचास रुपया होता। <clears throat> तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख सोलह हज़ार सत्तर रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख चौंतीस हज़ार नौ सौ इकसठ रुपया होता। होल्डिंग की अगर बात करें तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 110 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और उसके सेक्टर वाइज डिस्कस करें तो पहला नाम आता है H D F C bank limited financial क्षेत्र, I C I C bank limited financial, Infosys limited technology, Reliance industrial limited energy, Linde India limited chemicals, G E T N D India limited capital goods, Axis bank limited financial, N T P C limited energy, E I H limited service, Vesuvius India limited construction के क्षेत्र में है। इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे अंठानवे परसेंट और कैश पे है दो परसेंट। इसकी इक्विटी सेक्टर एलोकेशन की अगर बात करें तो फाइनेंशियल पे है पच्चीस पॉइंट चार, अदर्स पे उन्नीस पॉइंट आठ, सर्विस सोलह पॉइंट सात, कैपिटल गुड्स ग्यारह पॉइंट सात, एनर्जी आठ पॉइंट एक, हेल्थ केयर सात पॉइंट पाँच, कंस्ट्रक्शन पाँच पॉइंट छः और ऑटोमोबाइल पे है पाँच परसेंट। यानी कि अगर आप Nippon India multi cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इनके एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो तैंतीस पॉइंट छः जीरो और पीबी रेशियो चार पॉइंट नौ जीरो। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो फिर मिनिमम लमसम आप एक सौ रुपये का कर सकते हैं और अगर आप एस I P के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप एक सौ रुपये से अपना एस I P start कर सकते हैं। रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Nippon India multi cap fund का फंड रिटर्न, जो कि एक साल में अड़तालीस पॉइंट पाँच, तीन साल में उनतीस पॉइंट तीन, पाँच साल में सत्ताईस पॉइंट चार और एनुअल है अठारह पॉइंट सात का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity multi cap mutual fund का एक साल में सैंतालीस पॉइंट एक, तीन साल में इक्कीस पॉइंट चार। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल तीन साल हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न दिया है और रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे लॉन्ग टर्म तीन साल में देखेंगे तो नंबर वन ये म्यूचुअल फंड अपने कैटेगरी पे बन रहा है। तो अगर आप एक मल्टी कैप म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप इसके अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एस I P या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे।
इनकी एक्सपेंस रेशियो के ऊपर बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो 0.73% का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 12 महीने के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट का 10% से ज़्यादा निकालेंगे तो फिर आपको 1% का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है 0.005%। टैक्स इम्प्लानेशन की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको 20% का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर 1,25,000 का रिटर्न बनता है तो फिर आपको 12.5% का टैक्स पेमेंट करना होगा। यानी कि शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन पे आपको 20% टैक्स देना है और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे आपको 12.5% का टैक्स पेमेंट करना है। इनकी fund house and investment objects की बात करें तो Nippon India mutual fund total assist पे इंडिया पे नंबर 4 पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 5,13,159 करोड़ का। Nippon India multi cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड की तरफ से। शैलेश राजभवन अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 5,13,160 करोड़ का और लेटेस्ट में भी है 336 रुपया। Nippon India multi cap fund direct growth ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट 100 रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी 100 रुपया का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा 12 महीने के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट का 10% से ज़्यादा निकालेंगे तो फिर आपको 1% का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है निफ्टी 500 मल्टी कैप पचास अनुपात पच्चीस अनुपात पच्चीस टोटल रिटर्न इंडेक्स। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया Nippon India multi cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।